फटाक 30 सेकेंड में खबरे डाउनलोड कीजिये तक आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उत्तर प्रदेश की जनता बदलाव चाती है और उत्तर प्रदेश की जनता एक जूट बोलने वाली सरकार को हटाना चाती है उत्तर प्रदेश की जनता एक ऐसे मुख्यमंती को हटाना चाती है जो मुख्यमंती बहुत सी सीजियों को जानते नहीं है 2022 के चुनाव में उत्तर प्रदेश में ब्राम्वणों की सियासत एक अलग करवट ले रही है तमाम दल इस वक्त ब्राम्वण वोट के लिए अपनी कोशिशें करते दिख रहे हैं यहां तक कि बीजेपी भी अलग से कोशिश करते दिखाई दे रही है आज अखिलेश यादो लखनव के गोसाई गंज में थे और वहां भगवान पर सुराम की मूर्ती की इन्होंने पूजा की है बड़ा कारिक्रम हुआ है और बड़ी तादाद में ब्राम्वण समाज वहां पर जुटा था पहले मापको इस वक्त तस्वीरे भी दिखा दें कि हम लोट रहे हैं और लोटते वक्त इनके समर्थकों का हुजूम इस वक्त एक्सप्रेस वे पर और बनारस में दिखाई दे रहा है लेकिन क्या इतनी एहम है ये सियासत हम सीधे पूछते हैं अखिले शादव से अखिले जी स्वागत है आपका सर ये बताए कि आज आपने पूजा की बकाइदा भगवान पर सुराम की इतनी लंबी चोड़ी उनके फरसा का वो भी लगा था दमरू तमाम चीज़े हम लोगों ने देखी क्या है मुझे खुशी है इस बात की कि आज समाजवादी विजयरत चक गजरिया से शिरू हुआ जहां पर स्टी एल का केंपस है हजारों की संख्या में लोगों को नौकरी रोजकार मिलना है और बड़े पैमाने पर कारोबार भी यहां स्टी एल को यहां से करने का मौका मिलना है वहां वर्ल्ड क्लास इंटरनाशनल स्टेडियम है एक संस्किती स्कूल है दिली में जहां एड्मिशन नहीं मिल सकता है आज खाली पड़ा है कैंसल स्टीट है वो कोविड के समय काम आता कैंसल स्टीट अपने उत्तबदिस के लोगों को इलाज सस्ता मिल जाता फ्री इलाज मिल जाता वो है यह तमाम योजनाएं और ETI है यह वो जगए है जहां हम यह कह सकते हैं कि आज के समय का ड़लमेंट है और एक जगे पर इतना डलमेंट होना अमूल का प्लांट का लगना वहां से शुरू हो करके भगवान पश्राम जी के मंदिर वहां पर पूजा करने का मौखा मिला उनसे आशीरवाद लिया है और क्योंकि वहां समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए लोगों ने और आम इस मंदिर का निर्माण किया है फरसा लगाया है तो उस सुक्ता थी कि कम से कम मंदिर में पूजा करने का मौखा मिले तो इस कारिकम के साथ उस कारिकम को भी जोड़ करके आज मैं भगवान पश्राम के दरसंग करके और उसे आशीरवाद ले करके फिर आगे के कारिकम करू आपने डेवलपमेंट की बात की तमाम चीजें आपने की बकाया दिखाया भी जनता देख भी रही है तो ये चुनाओ में डेवलपमेंट के प्लैंक पे चुनाओ होने जा रहा है या फिर जाती ही हावी रहेगी जिस तरीके से दिखाएगा देखिए ये चुनाओ किस रास्ते जाएगा एक रास्ता तुम मुझे पता है उत्तर प्रदेश की जनता बदलाव चाती है और उत्तर प्रदेश की जनता एक जूट बोलने वाली सरकार को हटाना चाती है उत्तर प्रदेश की जनता एक ऐसे मुख्यमंती को हटाना चाती है ज उत्तव पदेश के जो माफिया हैं, उनकी सूची क्यों नहीं जारी हो रही है? बनारस का माफिया कौन है? चंदॉली का माफिया कौन है? मिर्जाबुर का माफिया कौन है? जोनबुर का माफिया कौन है? और सौनबस से ले करके भधोई तक के माफिया कौन है? अगर वो सूच चाहता था, साथ ही साथ परिवार ने ये भी का परसासन से, कि सुबह तक का इंतजार कर लो, हमारी बेटी का दास सुबह कर दो, क्या लखनों में बैठे हुए मुख्यमंत्री, और वहां पर बैठे हुए परसासन ने क्या नहीं रात में ही उस बेटी का अफमान किया, वो कौ जोन था वो विधायक जिस पे मुगदमे थे, बलातकार का आरोब था, मुख्यमंती जी क्यों अपने पास बैठाए थे, क्यों मुख्यमंती जी बलातकार करने वाले एक विधायक के साथ खड़े थे, और एक घटना नहीं, उत्तपदेश की कई घटना में किना सकता हूँ, ज लॉइन ओडर की ही वो भी लगातार बात कर रहे हैं, आपको लगता है कि लॉइन ओडर को लेकर आपको सबसे ज़्यादा घेरने की कोशिश होती है। किसी भी डीजी पी से आप पूछ लीजिए, क्या उनके प्रदेश में ऐसा स्थान है, क्या ऐसा पुलिस हैटकाड है, जहां एक जगए बैठ करके सब फैसले किया आ सकें। तो पुलिस में स्ट्रक्शनल चेंज, पुलिस को आधुनिक बनाने का काम और पुलिस को और मौका दिया अच्छा काम करने के लिए। लेकिन हमारे कमाल के मुख्यमंतरी हैं, पुलिस से सब गलत काम करवाते हैं, ठोको राज करवाते हैं, और उसका परड़ाम यह हुआ है, कि आज सबसे ज़्यादा फेक इंकाउंटर उत्तपदेस में हुआ हैं, सबसे ज़्यादा नेयाशनल हुमन राइट कमिशन नोटिस उत करवात किया है, तो यही सरकार और बाबा मुख्यमंतरी ने किया, क्या वो भूल जाएंगे, गोरेपुर में एक वेपारी किया था, पुलिस ने मार मार के इसकी जान ले ली, क्या यही लॉल नोटर है, अखले जी हम पलिटकल सवाल पर आते हैं, कल मुख्यमंतरी हो गया, इतना तना अइलान कर दिया है, कि वो चुनाव लड़ेंगे, तो क्या अखले शादो भी चुनाव लड़ेंगे, 2022 के चुनाव में खुद लड़ेंगे, मैं कितने चुनाव लड़ चुका हूँ, बड़े चुनाव लड़े हैं, और समाजवादी पार्टी तेह करेगी, और एक सवाल और, एक चीज़ देखा जा रहा है लगातार, वो ये कि अखले शादो बाबा को तो अटैक करते हैं, लेकिन प्रधान मंतरी मोदी के प्रती सौफ्ट हैं, या फिर उन पर अटैक नहीं करते, क्या ये स्ट्रेटीजी है, जैसे हम लोगों ने देखा राजस्थान में कि मोदी से कोई बैर नहीं वसंदराते रिखाने, ऐसे ऐसे नारे चले थे, तो क्या एक सौफ्ट अप्रोच मोदी के प्रती दिख रहा है, देखे हमारा कोई सौफ्ट अप्रोच नहीं है, अगर आज उत्तरप्रदेश के साथ भेदवा हो रहा है, उसके जिम्मेदार दिल्ली सरकार भी हो तो बदेश सरकार भी है, मान लिए कोई योजना है, दिल्ली सरकार बताए कि क्या सहयोग कर रही है, यह एक्सपरेस वेज समाजा दी पूरवान चल एक्सपरेस वेज, इसका नाम बदल दिया था, बताएं दिल्ली सरकार की क्या देहन है, क्या हम लोग बाबा मुक्णति जी का जानत है अखरी सवाल ले रहा हूं सर ये जेल जेल आज प्रधान मंतरी ने कहा कि खेल के बात हुई मेरट में लेकर उन्हें ने कहा कि बाबा जेल जेल खेल रहे उत्तव परदेश के लोकतंत में ऐसा खेल पहली बार हुआ होगा जहां मुक्यमंत्री पर खुद इतनी गंभी धानाई थी मुक्यमंत्री जी ने ऐसा खेल खेला कि अपने ही मुक्यमंत्री ने ऐसा खेल खेला है कि डिप्टी सीम जिस पे मुक्यमंत्री थे वो बापस दे लिए बार्दी जन्ता पार्टी ने देश के त्यास में ऐसा खेल पहला खेला है जहां पर तमाम मुकदमे थे उसको मुकिमंदी बनाया और उसको मुकिमंदी बनाया जो B.J.P. का सद्द से नहीं था B.J.P. के लोग जन्होंने खून पसीना बाया तमाम सीनियर लोग हैं जो दुखी हैं वो ये सोचते हैं कि बताओ हमारे उपर किस को बेटा दिया जो हमारा हक था हमें मौका मिलना चीए था हमारा हक चीनने का काम अगर किसी ने किया तो यही कियल किया laz झाल झाल